हेलो एवरीवन, राधे राधे जी, कैसे हैं सब? I hope सब अच्छी होंगे। तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ एक ऐसी मिठाई जिसे कोई भी बना ले। सिर्फ तीन चीज़ों से ये मिठाई बनेगी, बिना चाशनी, बिना मावा, बिना कंडेंस्ड Milk के आप बना सकते हैं कम सामान में झटपट से शाही पेड़ा। दिखने में भी सुंदर, खाने में भी टेस्टी और बनाने में भी जल्दी से ये बन जाते हैं कम सामान में। तो चलिए शाही पेड़ा बनाना शुरू करते हैं। पहले ले लिया हमने कढ़ाई। कढ़ाई को गैस पे नहीं रखा है, अपने प्लेटफॉर्म पर भी आप ऐसे ही रख लें। ये ले लिया है मैंने Sugar, आधा cup पाउडर Sugar ली है मैंने, आप चाहे तो कोई भी Sugar ले सकती हैं। फिर लेंगे आधा cup Milk, हमने बॉईल किया हुआ ठंडा Milk लिया है और ये डाल देंगे। फिर लेंगे हम Melted Ghee, दो चम्मच घी डाल देंगे। मेल्ट होना चाहिए घी। दो चम्मच घी डाल के अच्छे से इसको विस्कर से मिक्स कर देंगे। पहले गैस पे हमने नहीं रखा है कढ़ाई को, ऐसी प्लेटफॉर्म पर ही रखा है क्योंकि अच्छे से मिक्स करने में हमें आसानी हो जाएगी। कोई भी हमने सामान मिक्स करना होगा तो पहले मिक्स कर लेंगे आसानी से। ये मिठाई सिर्फ तीन चीज़ों से बनने वाली है। अभी हम लेंगे Milk Powder, आपको किसी भी शॉप से आसानी से मिल जाएगा। थोड़ा थोड़ा Milk Powder डालेंगे, विस्कर से मिक्स करते जाएंगे, फिर थोड़ा थोड़ा कर कर डालते जाएंगे। ये शाही पेड़ा सबको बहुत ही पसंद होता है और पाँच मिनट में बनकर ये तैयार हो जाता है। बहुत ही टेस्टी लगता है गाइस। देखिए अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। देखिए कि मिक्स करते करते एकदम ये गाढ़ा सा बैटर बनकर तैयार होगा, एकदम स्मूथ सा बन जाएगा। इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। ये देखिए गिला गिला सा गाढ़ा गाढ़ा सा ये बन, मिक्सचर बनने वाला है। आप सोचेंगे कि ये बहुत ही गाढ़ा है, कोई बात नहीं, ये गाढ़ा है, बाद में जब इसे हम पकाएंगे तो ये थोड़ा सा पतला हो जाएगा, इसलिए अभी इतना ही गाढ़ा चलेगा। देखेंगे अच्छे से मिक्स कर दिया है हमने, एकदम से मिक्स हो गया, एकदम से स्मूथ सा ये मिक्सचर तैयार हो गया है हमारा। अगर आपका ज़्यादा गाढ़ा लगता है तो आप दो चम्मच दूध और भी डाल सकते हैं। अब हम गैस पे रखेंगे कढ़ाई और स्लो गैस कर देंगे और अच्छे से चलाते जाएंगे। एक मिनट के लिए भी इसे नहीं छोड़ना है, चलाते जाएंगे। विस्कर से चला लीजिए, चाहे स्पैचुले से चला लीजिए, जिससे आपको अच्छा लगता है उससे आप मिक्स कर सकते हैं। ये देखिए पहले से हो गया ये पतला। अब हम स्पैचुले से अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। ये थोड़ा चिपकता है, जो नॉन स्टिक कढ़ाई होती है उसमें तो बिल्कुल नहीं चिपकता। हम नॉन स्टिक बर्तन यूज़ नहीं करते हैं, इसलिए मैंने स्टील की कढ़ाई ली हुई है। नॉन स्टिक बर्तन हमारे शरीर के लिए हानिकारक होते हैं, इसलिए मैं कम से कम यूज़ करती हूँ। पहली बात तो यूज़ ही नहीं करती नॉन स्टिक के बर्तन, इसलिए स्टील की लिए मैंने कढ़ाई। थोड़ा सा ये चिपकेगा, कोई नहीं, पर ये मिक्स करते जाए स्लो गैस पर। अगर ज़्यादा चिपकता है आपका तो आप थोड़ा सा घी और डाल लीजिए, एक चम्मच या दो चम्मच घी भी डाल सकते हैं। ये देखेंगे पहले से गाढ़ा होने लगा है ये मिक्सचर। इसको अच्छे से चलाते जाएंगे।
जब ये गाढ़ा होने लगेगा तो वो तो चिपकता है ज़्यादा तो वो कोई बात नहीं। ये देखिए गाढ़ा हो गया। अब उसे हमने ठंडा होने के लिए रखते थे। ठंडा होने के बाद देखिए कि कितना गाढ़ा हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे इलायची का पाउडर फ्लेवर के लिए। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इससे, इलायची के पाउडर से। आप चाहे तो रोज़ वाटर, केवड़ा जल भी डाल सकते हैं, जो आपको अच्छा लगता है। मैंने इलायची का पाउडर डाला है इसमें। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी बैटर ठंडा हो गया है, इसलिए बहुत गाढ़ा हो गया है। ये देखेंगे, मैं आपको दिखाऊंगी। आप ऐसे हाथ से करके देखेंगे कि बैटर हमारा तैयार है पेड़े बनाने के लिए। बिल्कुल चिपक नहीं रहा है हाथ से। अब आप ले लेंगे एक चॉपिंग बोर्ड या कोई भी आप चॉपिंग बोर्ड ले लीजिए, उस पर लगा लीजिए घी। घी ग्रीस कर दीजिए अच्छे से। फिर जो हमारा बैटर हमने बनाया है वो ले लेंगे और उसे अच्छे से हाथों पे भी थोड़ा सा घी लगा लेंगे और अच्छे से इसको हाथों से एक स्मूथ सा डो बना देंगे। अच्छे से इसको करेंगे यानी अच्छे से ये स्मूथ हो जाए। ये देखेंगे स्मूथ हो गया एकदम से। अब इसका हम एक लोई बना देंगे बड़ी सी और इसे बेल लेंगे रोटी की तरह, यानी ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे हम, ना तो ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा, मीडियम साइज़ का हम इसे बेल लेंगे। देखिए हमने बेल लिया है। अब हम ये लेंगे इसकी गुलाई काटने के लिए, यानी पेड़े की गुलाई काटने के लिए लिया है हमने। आपके घर पे कप या कोई भी गिलासी या कोई भी कटोरी छोटी है या ढक्कन है, आप उसे कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे ऐसे काटेंगे, बिल्कुल आसानी से ये कट जाएगा peda. चाहे तो आप हाथ से भी पेड़े बना सकते हैं, उसको लोई बना के थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए, वैसे पेड़े भी आप बना सकते हैं। पर मैं बाज़ार जैसा लुक देने के लिए मैं ऐसा peda बना रही हूँ, एकदम बाज़ार जैसा। ये देखिए पेड़े आसानी से बनकर तैयार हुए हैं, बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है बैटर, बहुत ही अच्छा बना है। ये देखेंगे सारे पेड़े बना करके ऐसे ही तैयार कर लेंगे। जो हमारा बैटर बच जाता है उसको फिर से लोई बनाकर उसे बेल कर फिर से उसके पेड़े बना लीजिए। देखिए सारे पेड़े हमने बना लिए हैं, बिल्कुल सारे अच्छे से बन गए हैं, एकदम बाजार जैसा इसको देखने में लग रहा है, बाजार जैसा peda है। अब हम इस पे लगाएंगे सिल्वर का वर्क। सिल्वर का वर्क लिया है हमने, ये optional है। सिल्वर का वर्क लगा देंगे, इससे तो देखने में तो बहुत ही अच्छा लगेगा और खाने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा। फिर इस पर हम लगा देंगे पिस्ता। आप चाहे तो कोई भी ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं या ऐसे भी खा सकते हैं।
ये देखेंगे हमारे पेड़े बनकर तैयार है। आप ये रेसिपी ट्राई कीजिए, आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। ये शाही peda बनकर तैयार है, कोई भी बना सकता है फ्रेंड इसे सिर्फ तीन चीज़ों से एकदम मार्केट स्टाइल peda बनकर तैयार होता है और बहुत ही झटपट से बन जाता है। कोई भी मेहमान आए तो आप पाँच मिनट, पाँच से दस मिनट में आप ये peda बनाकर खिला सकते हैं। Thanks for watching. Radhe Radhe ji.